Hey guys welcome back to my channel मैं हूँ सुनीत और आप देख रहे है कोगी क्लैन तो दोस्तों आज हम बहुत ही आसान सा एक वाल डेकॉर बनाने वाले हैं जो बहुत ही बीटिफुल लगता है और बहुत ही लिमिटेट समान से आप इसे इजीली बना सकते हैं तो अगर आप लोग ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें तो चले बिने किसी टाइम बेश करें वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने यह काटून का एक एक ओल्ड सा में पास एक बॉक्स पड़ा था उसमें से मैंने यह काटबोड कट कर लिया है जितना बड़ा मुझी अपना यह फ्रेम बनाना था तो आप जाहे तो अगर आपके तो पुरानी फ्रेम पड़ी हो और अप अन्यूस पड़ा है तो आप इसे भी यूस कर सकते हैं तो आप अपने हिसाब से इसे कट कर लिए यहां पर मैं यह फैविकॉल लिया है तो हाट ब्लू भी आप यूस कर सकते हैं तो मेरे पास में फैविकॉल था तो मैं वही यूस कर रही हूं तो इस तरह से हम जिस तरह से हमें चिपकाना है मुझे जिस तरह से ट्रंक का अपना शेप देना है उस तरह से मैं पहले फैविकॉल लगाऊंगी और उसकी ऊपर में ये रोप को मैं स्टिक कर दूंगी तो चलि हम स्टिक कर लेते हैं यहां पे यह ब्रांचेज बनाने एं मैं इसको तरह से नैच्रल लुक देना चाहती हूं तो मैं इस तरह से इस जूट के रोप को स्टिक करूंगी तब को अपको ऐसा लगेगा कि जिसे डालिया है तो चलि उसी तरह से हमें से शेप दे देंगे गलू की मदद से तो मैं हमेश प्रिफर करती हूं कि जिस शेप में मुझे ब्रांचेज बनाने उसी हिसाफ से मैं ग्लू इस पे चिपका दूँ एंड इसके बाद मेरे लिए बहुत इजी हो जाएगा इसके उपर में इस रोप को स्टिक करना तो देख सकते हैं कि थोड़ा थोड़ा मेरा शेप अभी आर का इतकी जो रोप में नेचे मी स्टिक करेंगी अगर आप इसकते हैं तो आप ओबह जहाँ जहाँ कमिया महशूस हो रही है वहाँ पे मैं इस रोप को में श्रीक करते जारी हूं तो जैसी आप की मर्जी आपु अ कुसी सब से कर सकते हैं अगर इसे भी ज्यादा हुज्द म बहुत ही easy है just मुझे branches को stick करते जाना है तो इसी तरह से मैं ag चिपकाऊंगी जाएंड उसके ओपर में यह सारे मॉडS को stick करते जाऊंगे ताकि हमारा यह जो री है यह वह ready हो जाए तो यह बहुत ही simple a बहुत ही easy मैंने स्टाटिंग भी कहा था कि आज का जो वीडियो है बहुत ही इजी है एन लिमिटेड समान से बन जाएगा तो बस अब कुछ नहीं करना है बस हमें इस इसे इस तरह से स्टिक करते जाना है सारे मौस इसमें स्टिक करते जाएंगे अंटिल अंगलेस हमको यह न लगी कि एक ट्रीखा शेप ले रहा है तक हम इसे सारे स्टिक करते जाएंगे तो देखा आपने यह बहुत ही इजी है बहुत ही लिमिटेड समान से इसे बना सकते मैंने इसमें मुश्किल से तीन से चार से यूज किया है बहुत ही इजी लिए बन गया है और यह बहुत अच्छा भी लगता है तो आप लोग भी से जरूर ट्राइ कीजिएगा तो चलि हम फुरसा इसमें और फुरसा वरकिंग करते हैं तो मैं थुरसा नीचे से भी इसे थुरसा नाच्रल लुक देनी की कोशिश करूंगी तो मैं थुरसा ग्रीन ग्रास और थोड़े से फ्लावर्स का इफेक्ट देना चाहती हूं तो वैसे ही मैंने वापस से इसमें कोल मैं इसमें बिच्छा स्टिक कर रही हूं उसके बाद में अगैन इसमें मॉस चिपकाऊंगे सो यह एक ग्रास का लूग दे तो चलिए इन्हें भी हम इस पर चिपका देते हैं इसे भी हर जगह पर स्टिक कर देंगे ताकि जो हमारा जो फ्रेम है वह कंप्लीट सा लगे अधर्वाइस यह इनकम्प्लीट सा लग रहा था और इसमें थ्रूआ सा नैश्रल लूप भी आ रहा है आस इफेक्ट तो दे दिया चलिए इसमें फ्लावर्स भी हम स्टिक कर देंगे तो यहां पे मेरे पास में ये येलो ड्राइफ फ्लावर्स है तो यह बहुत ही सुंदर लगता है इसे चिपकाने से एक अच्छा सा नैश्रल सा लूप का रहा है यहाँ पर मेरे बास यह दूसरा भी ड्राइड फ्लावर है जिसे भी मैं यूज करूँ ही ताकि थुड़ा सा और भी नैश्रल लूप लगे इसे भी हम स्टिक कर देते हो तो यह बहुत ही इजी है और मैं आप को जरूर रेकेमेंट करूंगे कि आपने इसे जरूर ट्राइ कीजेगा यह बहुत ही ब्यूटिफू लगता है आप इसे अपने इमाजिनेशन से जैसा चाहे बना सकते हैं तो देखें यहाँ पर मैं यह फ्लावर स्टिक करते जा रहे हूं बाकी के फ्लावर स्टिक कर देत है तो लास्ट हमारा काम रहेगा इसे एक थोड़ा सा और भी फिनिश्ट लोग देने के लिए तो यहाँ पर मैं बॉर्डर के लिए अगैन मैं जूट रोप यूज कर रहे हूं तो कुछ नहीं करना है बस इसके नाप से आप इसे कट कीजिए और इसे आप इसे स्टिक कर द दिए तो यह रहा मेरा फाइनल लुक तो आप लोग मुझे जरूर कमेंट करके बताएगा कि आप लोग को यह कैसा लगा अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें तब तक के लिए बाबाई